Hello everyone, welcome back to C U E T twenty four seven. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे, बहुत मस्त होंगे और बहुत अच्छा कर रहे होंगे। कांक्षी हम आ गए हैं, Sonu hello, good evening, Priyanshi, Priya, Miss Priya, Ritesh, yes okay. भाई देखो ऐसा है कि मैं थोड़ा खाना खाने चली गई थी तो दो तीन मिनट में लेट हो गई और अभी भी मैं अपनी चाय साथ में लेके आई हूँ। ठीक है, एक से तो ले लूँ। क्या मज़ेदार चाय बनाई आज भैया ने। चलो बहुत बढ़िया। Kiara good evening, Mohit hello बेटा। कोश शुरू करें। अच्छा हाँ, एक चीज़ आपको जो बतानी है, the thing is, आप सबको पता होगा कि अभी हमारे पास ना एक बैच लॉन्च हुआ है जो कि बहुत शानदार बैच है बैच है जो कि बच्चे अभी शुरू करना चाहते हैं उन लोगों के लिए बिल्कुल अलग से बैच रहेगा, बिल्कुल शुरुआत से। जो बैच हमारा है उसका नाम क्या है? उसका नाम है डेल्टा टू पॉइंट ओ। डेल्टा है, राइट। तो डेल्टा बैच हमारा जो है वो लॉन्च हो चुका है। आप सभी उस बैच को बाय कर सकते हैं using code Y six nine seven S. आपको पता है Y six nine seven S, S का मतलब सोनिया चहल जो मेरा नाम है, डिस्काउंट के लिए। क्लास का टाइमिंग पांच बजे होता है, ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, ये आपको पता ही है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे रिसीव हो जाती है। एंड होमवर्क जो लास्ट टाइम मैंने दिया था वो मैंने बोला था कि आपको दो होमवर्क दिए थे। एक होमवर्क मैंने कहा था कि आपके पास कुछ एंजाइम मैंने दिए, Eco R one, Hind two and B M H one. दूसरा मैंने sex linked and autosome linked disease के बारे में पूछा था कि वो क्या होती है, उनकी डेफिनेशन क्या, डिफरेंस बेसिक उसके अंदर होता है। तो मिस प्रिया ने, कांक्षी ने, श्रुति ने आंसर किया, बट एक अधूरा आंसर मिस प्रिया कह रही थी मैम मैंने एलाबोरेट नहीं किया, आपने बेटा गलती कर दी थी। आपको पता है आप सभी के पास छियालीस क्रोमोसोम्स होते हैं ह्यूमंस में से, उसके अंदर चौवालीस ऑटोसोम्स होते हैं, राइट। चौवालीस क्या होते हैं? ऑटोसोम्स होते हैं, ठीक है। छियालीस में से चौवालीस ऑटोसोम और टू हमारे एलोसोम, एलोसोम या फिर सिक्स क्रोमोसोम कहते हैं। अगर हमारे सिक्स क्रोमोसोम में किसी भी तरीके से डिफेक्ट आता है, कोई जीन खराब होता है, तो वो सिक्स लिंक्ड डिजीज कोज करता है। अगर ऑटोसोम क्रोमोसोम्स के जीन में कोई डिफेक्ट आता है, उनमें कोई डिफेक्ट आता है, तो वो ऑटोसोमल डिजीज कोज करता है। ये उसके अंदर डेफिनेशन थी, आपने उसके अंदर घैच पैच कर दिया थोड़ा सा। बाकी श्रुति ने बिल्कुल सही आंसर किया था, that is very good, ठीक है। And Eco R one G A गाटस जिसको हम कहते हैं, बी एम एच वन गाटस जिसको हम कहते हैं, हिंड वन आपका जी टी सी जी ए सी आपका जो है रिकॉग्नाइजेशन साइट वो हमारी हो चुकी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है जो मैंने आपको छुटवा दिया था, राइट। एक चौरासी क्वेश्चन नंबर मैंने आपको छुड़वा दिया था कि ये नेक्स्ट क्लास में कराऊंगी मैं, तो उसके बाद मैं आपका अठासी पे ही जाएंगे सीधा। ये वाला मैंने छुड़वाया था तो ये आज हम करेंगे।
Identify the statement which hold true for phenylketonuria. Phenylketonuria के लिए कौन सी स्टेटमेंट सही है? Phenylketonuria is a sex linked disorder. Phenyl pyruvic acid is accumulated and converted to phenylalanine, caused by mutation in pleiotropic gene. Affected individual lack enzyme phenylalanine hydroxylase. Yes. Good evening. बिल्कुल सही मिस प्रिया, यस बिल्कुल सही। अगली बार याद रखना है। पता भागी भागी आई हूं मैं कैंटीन से। <laughs> एक चाय तो बनती है। हम्म फिनाइल कीटोनुरिया कैसा है? फिनाइल कीटोनुरिया पी के यू, जिसको हम किसमें पढ़ते हैं, किसमें पढ़ते हैं इसको हम प्लियोट्रॉपी का एग्जांपल लेके चलते हैं। प्लियोट्रॉपी जहां पे आपके पास प्लियो मतलब आपके पास काफी सारे ट्रेट होंगे, मैनी ट्रेट होंगे जो कि एक सिंगल जीन से कंट्रोल होते हैं, सिंगल जीन से कंट्रोल होते हैं। जैसे कि अगर आप बात करें, आपके पास बेसिक चीजें क्या चलती है, राम राम भाई, बेसिक चीजें क्या चलती है? बेसिक चीजें कुछ ऐसे चलती हैं कि आपके पास ना फिनाइल एलेनाइन होता है जो कि कन्वर्ट होता है टायरोसिन में। अब ये टायरोसिन आपकी बॉडी में क्या करता है, ये आपकी बॉडी को पिगमेंटेशन देता है। आपकी बॉडी के अंदर जो अब्जॉर्प्शन होती है, किडनी के अंदर जो अब्जॉर्प्शन होती है, ये अब्जॉर्प्शन कौन करता है? ये किडनी के अंदर अब्जॉर्प्शन भी आपका इसी से होगा, है ना, ओवरऑल ग्रोथ होगी वो भी है ही है। अब क्या होता है ना कि इसको जो कन्वर्जन कर रहा है फिनाइल एलेनाइन से टायरोसिन में जो कन्वर्जन हो रहा है, इसके लिए एक एंजाइम आता है जिसको हम कहते हैं फिनाइल हाइड्रोक्सीलेज। अब कई बार सीधी सी बात है, एंजाइम है, प्रोटीन है, प्रोटीन को बनाएगा कोई ना कोई जीन रिस्पॉन्सिबल होगा इसके लिए, तो वो जो जीन है जो इस एंजाइम को बना रहा है वो डिफेक्टेड हो जाता है, जिसकी वजह से ये आपका नहीं बन पाता है, है ना, फिनाइल हाइड्रोक्सिलेज नहीं बन पाता है। तो फिनाइल एलेनाइन कन्वर्ट ही नहीं हो पाता है। जब ये कन्वर्ट नहीं हो पाएगा टायरोसिन में तो ये सारे फंक्शन नहीं होएंगे। अगर ये सारे फंक्शन नहीं होंगे तो क्या होगा, ये जो आपका एलेनाइन है ये आपका कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल पायरुविक के अंदर, और ये आपका जाके ब्रेन में डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से आप रिटार्ड हो जाते हैं। एक्सेप्ट इन this, ये जो फंक्शंस थे पिगमेंटेशन, किडनी अब्जॉर्प्शन, ये चीजें होंगी नहीं क्योंकि टायरोसिन नहीं है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसकी वजह से पुअर अब्जॉर्प्शन होगा, है ना, क्या होगा, पुअर अब्जॉर्प्शन। इसीलिए हमारे पास जो ग्लूकोज है या कुछ कीटोन्स हैं वो हमारे यूरिन के साथ पास होंगे, रीजन बीइंग वो अब्जॉर्ब ही नहीं हो पाए हैं। दूसरा, हमको कोई पिगमेंटेशन नहीं होगी, No pigmentation and it can lead to vitiligo also, vitiligo जैसा हो जाता है विदाउट पिगमेंट, राइट। नमस्ते भैया आशिता। तो ये आपका क्या है, फिनाइल एलेनाइन। अब ये एक ऑटोसोमल इनबॉर्न डिजीज है। कैसा? Autosomal, autosomal. And दूसरा ऑटोसोम तो है ही है, मेटाबॉलिक डिजीज है ये, मेटाबॉलिक, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब यहां से phenylketonuria sex linked disease नहीं है, it's a autosome linked disease, तो this statement is wrong. Phenyl pyruvic and accumulate होता है और फिनाइल एलेनाइन में कन्वर्ट हो जाता है, that's a wrong statement, wrong number. तो ये भी हमारा क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, उल्टा लिख दिया, फिनाइल एलेनाइन एक्यूमुलेट होके पायरुविक में चेंज होता है। Caused by mutation in a pleiotropic gene, that's true, that's true. और ऐसे पर्सन के अंदर फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सिलेज की कमी होती है, that's also true. So answer is B and D, B sorry C and D, answer is C and D, so answer is C. बहुत बढ़िया, राम राम भाई, good evening, good evening, yes, good evening everyone. चलिए आगे चले बेटा। Who, which of the following cannot be used as specimen for D N A fingerprinting? आप D N A fingerprinting जब करते हैं तो किसको हम एज अ स्पेसिमेन नहीं ले सकते? D N A fingerprinting का मतलब ये नहीं जो हमारे हाथों में फिंगरप्रिंट है, ना ना ना, डी एन ए का जो सीक्वेंस हम जानते हैं that is called D N A fingerprinting. Yes please, देखो डी एन ए कहां से निकालोगे, डी एन ए कहां से निकालोगे? जहां पे आपके पास न्यूक्लियस होगा, है ना, न्यूक्लियस के अंदर डी एन ए होता है ना, और कहां होगा, वहीं होता है, राइट। अब इस चीज को समझो, जहां न्यूक्लियस होगा वहीं कर पाओगे। इसीलिए जो आर आरबीसी होती है, आर बी सी से कभी डी एन ए फिंगरप्रिंटिंग नहीं कर सकते तुम। रीजन बीइंग क्यों बता रही हूँ देख लो, क्योंकि आर बी सी के अंदर न्यूक्लियस होता ही नहीं है, इनिशियल स्टेज में होता है, बट जैसे आर बी सी मैच्योर हुई कोई न्यूक्लियस नहीं होगा, तो आर बी सी को कभी भी यूज नहीं करते। डब्ल्यू बी सी के अंदर न्यूक्लियस होता है, इसीलिए हम डब्ल्यू बी सी को जनरली यूज करते हैं, जो जनरल यूज होता है। इसके अलावा एक सेल में और कहां डी एन ए होता है, आप सबको पता होना चाहिए कि हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के पास भी डी एन ए होता है। तो there is a thing that is called mitochondrial D N A, mitochondrial D N A, और माइटोकॉन्ड्रियल डी एन ए एक लिविंग सेल में मिलेगा। तो यहां पे आपका कौन सा लिविंग सेल है? अब देखो आपके पास दो है, एक तो न्यूक्लियर डी एन ए, न्यूक्लियर D N A आपके पास है जो न्यूक्लियस में मिलेगा, एक माइटोकॉन्ड्रियल डी एन ए। आपके पास हेयर फॉलिकल में हो सकता है न्यूक्लियस ना मिले, बट माइटोकॉन्ड्रियल डी एन ए मिल जाएगा। So answer is hair follicle, बिल्कुल ये हम यूज कर सकते हैं। Saliva, saliva is have W B C, saliva is having some mitochondrial D N As, है ना, यहाँ पे हमको मिलेंगी चीजें, कुछ एपिथेलियल सेल्स होते हैं, मिल जाएगा।
Skin tissues, skin tissues के अंदर न्यूक्लियस भी है, माइटोकॉन्ड्रिया भी है, तो दोनों डी एन ए निकल जाएंगे यहां से भी। फूड के अंदर हमारा जो फूड होता है, क्या हमारे फूड में कोई डी एन ए होता है? उससे निकालते हैं? No, answer is very clear, that is D, food from stomach. बेटा फूड से, खाने से, मैं चाय लेके बैठी हूँ, उस चाय से तुम मेरा कौन सा डी एन ए निकाल दोगे? पॉसिबल ही नहीं है, राइट? It's okay, कोई बात नहीं राहुल बेटा। आगे देखो, forelimbs of bat and whale, cheetah and human are examples of. Forelimb of bat, whale, cheetah and human are example of. ठीक है, देखो मैं सिर्फ क्वेश्चन पढ़ूंगी, आंसर आप खुद पढ़ेंगे। रीजन बीइंग मैं पढ़ के पढ़ूंगी तो तुम बहुत जल्दी पढ़ोगे, तब तक मैं प्रोनाउंशिएट करूंगी, डिक्टेट करूंगी, तब तक तुम फटाक से पढ़ जाओगे, right? Answer please, and everyone like the session and then send me some गुलाबी दिल। करण गुला, यस, बहुत बढ़िया, हम्म, यस, बहुत बढ़िया मिस प्रिया। नहीं कुमकुम बेटा, वॉकी टॉकी सी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बीस दिन ऐसे कैसे पढ़ूं कि पचहत्तर या अस्सी आ जाए, दो चैप्टर्स ही पढ़ी हूँ। इसके बारे में भी बात करेंगे बेटा भारद्वाज, इसके बारे में भी बात करेंगे, do not get worried. We all know we are having four limb, सारे ही फोर लिम्ब है, सभी का जो स्ट्रक्चर है that is same, structure same है, ओरिजिन सेम है, बट फंक्शन डिफरेंट है। एंड व्हेनेवर ऐसी कोई चीज आती है तो it means we are having homology, we are having some what, we are having some what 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 divergent evolution. So answer is C, divergent evolution, homologous organ. Already explained topic है, well explained मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। जिस दिन पहला सेट था उस दिन ऐसा ये क्वेश्चन हमारा आया था एनालॉगस को लेके, जहां पे हमने ह्यूमंस uh, की और ऑक्टोपस की आईज का एग्जांपल भी मैंने आपको कराया था, ये पूरा कंसेप्ट समझाया था। तो इसीलिए जो बच्चा आज सेशन में आ रहा है प्लीज आप पुराने भी देखना सेशंस, क्योंकि वहां से बहुत सारे टॉपिक्स की एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जो कि हम आगे नहीं करने वाले। One topic once, right. आगे parturition, parturition is end of pregnancy, delivery of fetus, movement of fetus during pregnancy, distension of uterus. कल इसके मैंने हॉर्मोन्स कराए थे। लास्ट सेट जब मैंने आपको कराया था तो मैंने यहाँ पे इसके कुछ हॉर्मोन्स कराए थे कि न्यूरो एंडोक्राइन मैकेनिज्म के अंदर तीन हॉर्मोन्स आते हैं। One is oxytocin, cortisol and estrogen that resultant into parturition. Are we clear here? And वो कि प्लेसेंटा और फीटस से आता है सिग्नल। हम्म Thank you so much Aradhana. अगर आप अच्छे से समझते हैं तो इसमें मेरा बेस्ट नहीं है, ये आप बेस्ट है, आप इतना ध्यान से सुन रहे हैं, राइट। टीचर तो सभी एक जैसा पढ़ाते हैं, सेम ही पढ़ाते हैं। Answer is delivery of fetus, correct. बहुत इजी था, that was quite easy. Rahul, Ansh, Kankshi, Kanksha, Om Prakash, Ritesh, any Karnar, बहुत बढ़िया, सबने सही आंसर किया है। यस कुमकुम, अंश, यस। आगे देखिए, sparrow is a primary consumer when it eats seeds, but it becomes secondary consumer when it eat what? एक स्पैरो है, जब वो बीज खाती है तो प्राइमरी कंज्यूमर हो जाती है, पर जब वो सेकेंडरी कंज्यूमर बनती है तो क्या खाती है? फ्रूट खाती है, पी खाती है, नट खाती है, इंसेक्ट खाती है। यस बताओ जल्दी से। देखो हमारे पास ना जब हम पिरामिड्स बनाते हैं तो हमारे पिरामिड्स की कुछ लिमिटेशंस आती है, तो उसमें से एक लिमिटेशन ये आती है कि हमारे पास जो ऑर्गेनिज्म है वो एक ऑर्गेनिज्म दो डिफरेंट ट्रॉपिक लेवल से बिलोंग कर सकता है। अगर आप प्लांट को डायरेक्ट हमारी स्पैरो खा लेगी तो सीधी सी बात है, अगर डायरेक्ट स्पैरो ने खा लिया प्लांट, प्लांट से कुछ भी खाया, पत्ती खाई, स्टेम खाई, फ्रूट खाया, पीट खाया, नट खाया, एनीथिंग प्लांट से खाया है, ठीक है, तो यहां पे ये प्राइमरी कंज्यूमर आ गई। बट अगर प्लांट को खाया किसी इंसेक्ट ने और इंसेक्ट को खाया फिर स्पैरो ने, तो इस केस में प्राइमरी कंज्यूमर इंसेक्ट हो गया, यहाँ पे सेकेंडरी कंज्यूमर हमारी स्पैरो हो गई। तो यहाँ पे एक लिमिटेशन भी है, that's a limitation of pyramids कि actually there can be organism which can belong to two trophic level and different trophic level, one can be primary and secondary consumer according to the food chain, right. ये एक लिमिटेशन भी है उसकी। आगे देखो, conforms are the animal whose, conforms कौन से एनिमल होते हैं? Body temperature remain constant, body temperature is higher than ambient temperature. Ambient मतलब आसपास का, बोलते हैं ना एम्बियंस बड़ा अच्छा है वहां का, मतलब माहौल आसपास, environment. Body temperature is lower than the ambient temperature, body temperature change with the ambient temperature. Yes, देखो ये हमारे किस में आते हैं, we are having some responses. जब अबायोटिक फैक्टर्स को लेके हम रिस्पॉन्सेज देते हैं तो चार तरीके के रिस्पॉन्सेज देते हैं। वन is regulator आते हैं, रेगुलेटर जो कि अपने होमियोस्टेसिस को मेंटेन करते हैं, है ना। वो क्या करते हैं, जो भी उनका होमियोस्टेसिस है, उनका जो बॉडी टेम्परेचर है उसको मेंटेन करते हैं, है ना। जैसे हम ह्यूमंस हैं, we maintain, we are regulator. दूसरा कॉन्फर्म आ जाता है, दूसरा क्या आ जाता है, कॉन्फर्म। कॉन्फर्म जो कि चेंज कर लेते हैं, जैसा जैसा बाहर एटमॉस्फेयर होगा वैसे वैसे वो अपने बॉडी टेम्परेचर को चेंज कर लेंगी। जैसे we are having some fishes, catadromous and anadromous fishes, fresh to marine, marine to fish for some purposes, तो कैसे सर्वाइव करती हैं? चेंज करके, माहौल को चेंज करके, राइट right. उसके बाद तीसरा बेटा हमारे पास आता है माइग्रेशन। जैसे कि अगर माइग्रेशन की मैं बात करूं तो हमारा Keoladeo national park, that is Bharatpur national park Rajasthan का, वहां पे हर साल भर भर के साइबेरियाज आते हैं, क्योंकि उनका रीजन अच्छा नहीं होता उस टाइम पे, बहुत ज्यादा टेम्परेचर हाई ऊपर नीचे होता है। Fourth is diapause, fourth is diapause, जो कि generally zooplankton, phytoplanktons and some bacteria, some protistas, some amoeba, ये सारी चीजें आपकी की जाती है डाइपोज, जो कि अपनी एक्टिविटीज को रोक दिया जाता है, राइट। एंड डाइपोज में ही हिबरनेशन एंड एस्टिवेशन आ जाता है। Hibernation homework, H W homework, hibernation यानी कि विंटर स्लीप है ना, as it is as aestivation, summer sleep, ये भी मैंने तुमको याद कराया है, राइट। यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर डी, कि जो एम्बिएंट के अकॉर्डिंगली अपने बॉडी को चेंज करे, बॉडी टेम्परेचर को चेंज करे, that is conform, यानी चेंजर जिसको कहते हैं। सी से चेंजर, सी से conform. Next we are having, आपको करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है <coughs> according to human evolution. Modern man, uh, modern Homo sapiens arose during ice age between fifty thousand to seventy-five years. Ramapithecus was more man-like. The brain capacity of Homo erectus was about six fifty to eight hundred c c. Dryopithecus was more ape-like. Yes, अब आपको सही आंसर चुनना और यहां से एक क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। Do remember कि यहां से एक क्वेश्चन तुमको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो ये तुमको अच्छे से आना चाहिए। ह्यूमन इवोल्यूशन जो है तुमको आना ही आना चाहिए, नहीं तो समस्या हो जाएगी बहुत तगड़ी। छोटी मोटी समस्या से काम नहीं चलेगा यहाँ पे, तगड़ी समस्या हो जाएगी भाई, ठीक है। अब इस चीज को बहुत अच्छे से कर लेना। अभी मैं आपको थोड़ा सा करा रही हूँ, तो please it's a humble request कि आप इसको कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद स्टेटमेंट हम देख लेंगे। देखो आपके पास initially fifteen million year ago की कहानी आती है। पंद्रह मिलियन ईयर अगो आपके पास दो स्पीशीज देखने को मिलती है। वन is डरावनी डरावनी सी, that is Dryopithecus, and one is like पूजनीय राम भगवान के जैसे, that is Ramapithecus, जो कि ह्यूमन लाइक थी। एक हमारे पास आती है Dryopithecus, second is Ramapithecus. Dryopithecus monkeys वाली लाइन थी, जो मॉन्कीज वाली लाइन थी ना, तो वो ये वाली थी। रामापिथेकस ह्यूमन वाली लाइन थी, कम बाल थे, ड्रायो वाले पे बहुत सारे बाल थे, राइट right? उसके बाद after some time Ethiopia, Tanzania, वहां पे कुछ और आते हैं, कुछ और फॉसिल्स डिस्कवर होते हैं, उनका बारे में पता चलता है, तो लोग कुछ बताते हैं कि there were some more hominoid also, कुछ और भी थे तीन साल तीन मिलियन साल पहले। बट इसके बाद डायरेक्ट हमारी एन सी ई आर टी में दूसरा नाम गिवन है जिसका टाइम पीरियड भी अलग है, that is two million year ago के बाद, फिफ्टीन के बाद टू मिलियन ईयर अगो पे बात आते हैं, that is Australopithecus.
ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो कि चार फुटे थे, चार फुटे मतलब चार फुट के आदमी थे, सीधे तन के चलते थे वो भी, और पत्थरों से, स्टोन के बारे में आती है यहाँ पे बात, ये स्टोन के वेपन बनाते थे। भैया आज थोड़ी राइटिंग खराब चल रही है, प्लीज कर लेना। और फ्रूट खाते थे, फ्रूट ईटर थे, क्या थे? फ्रूट ईटर थे, फ्रूट खाते थे, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट होमो हैबिलस आता है, then we are having Homo habilis. इसके तुरंत बाद हमारा कौन सा आता है? होमो हैबिलस। होमो हैबिलस जो बड़ा ही अच्छा है एक तरीके से, ये भी फ्रूट ही खाता था, फ्रूट खाता था ये और कुछ नहीं खाता था। सवाल आता है यहाँ से। एंड मेन चीज ये है कि इसकी ब्रेन कैपेसिटी है ना, हम बोलते हैं सीसी। सीसी का मतलब क्या है? सीसी बॉटल ना, सीसी मतलब क्रैनियल कैपेसिटी। ये हमारा क्रैनियम का बॉक्स है ना, cranium, this is cranium box, जिसमें ब्रेन है हमारा, ड्यूरा पाया आर्किनॉइड, पढ़ती हो ना ये, पढ़ती हो ना? तो ये क्रेनियम आपका है, ये जो बॉक्स आपका है, इसको हमने बोला क्रेनियम, और इसके अंदर जितना ब्रेन आ सकता है वो उसकी कैपेसिटी, मतलब क्रेनियल कैपेसिटी, इसके अंदर कितना दिमाग है, ये हमारी सीसी है, ठीक है। और होमो हैबिलस के अंदर जो आपका था वो बेटा सिक्स फिफ्टी से लेके एट हंड्रेड सीसी तक आता है। उसके बाद हैबिलस के बाद हमारे पास नए लोग आते हैं, सब मोर न्यू, ठीक है, जो कि हमारा जावा के अंदर आता है एटीन नाइंटी वन में, एटीन नाइंटी वन में जावा में डिस्कवर होते हैं, और वो हमारे आते हैं जावा, जावा सो जावा इरेक्टस लिख रही हूँ मैं, <laughs> जावा इरेक्टस लिख रही हूँ, दिमाग घूम गया मेरा। Homo erectus, Homo erectus, Homo erectus ना थोड़े मीट खाते थे, ये बड़ी खास चीज है, ये फ्रूट ईटर नहीं थे, ये मीट खाते थे, डायरेक्ट मीट पे आते हैं भैया, ये ये डायरेक्ट कहाँ आते हैं? मीट पे खाते हैं। और इसको अगर मैं कहूँ तो इसका एक टाइम पीरियड जो आपका आता है one point five million year ago का आता है। होमो हैबिलस का भी one point five million year ago का ही आता है, ठीक है। और इनकी ब्रेन कैपेसिटी, ये एक तो पहली बात मीट खाते थे, मीट ईट करते थे, दूसरा इनका नाइन हंड्रेड सीसी की ब्रेन कैपेसिटी थी। इरेक्टस के बाद हमारे निएंडरथल, जहां से काफी अच्छा सवाल भी पूछा जाता है, ये निएंडरथल, निएंडरथल आपके थोड़े सभ्य मानुस थे, सभ्य जिसको हम आइडियल मैन भी बोलते हैं। आइडियल मैन बोलने के पीछे रीजन है क्योंकि अपनी वो बॉडी को बरी करते थे, बॉडी को हाइड करते थे, ये अपनी बॉडी को हाइड करते थे पत्तों से, और जो डेड बॉडी है उसको दफना देते थे। डेड बॉडी को दफना दिया, जो ऊपर जिंदी है उसके ऊपर लप, लप, पत्ते वत्ते लपेट दी। तुम्हें क्या लग रहा है सैफ अली खान और अक्षय कुमार ने उसने पत्ते लपेटे हैं पहले मूवी के अंदर? नहीं बेटा, पहले इन्होंने लपेटे, निएंडरथल ने लपेटे हैं। बॉडी को हाइड करते थे एंड बरी करते थे। ये हाइड एंड बरी दो अलग है। ये हाइड करते थे लीफ से, ठीक है, बरी करते थे सॉइल के अंदर।
ठीक है, ये चीज याद रखना। इनका टाइम पीरियड भी आता है, इनका ना टाइम पीरियड भी आता है कि कब आए थे, कहाँ आए थे। और ब्रेन कैपेसिटी इनकी fourteen hundred C C, fourteen hundred C C, यानी इनका जो लोकेशन है, location is east and central Asia में आए थे ये। कहाँ आए थे ये? ईस्ट एंड सेंट्रल एशिया में आए थे, ये आपको याद रखना है। कहाँ आए थे ये? आपके सेंट्रल ईस्ट सेंट्रल एशिया में और ईस्ट में आए थे, near east and central Asia. लिख देती हूँ ईस्ट, पूछा जाता है यहां से सेंट्रल एशिया। Then finally उसके बाद आपके आते हैं होमोसैपियन। अब होमोसैपियन आपको पता है पहली बार हम अफ्रीका के अंदर अराइज हुए है ना, आइस एज में, आइस एज सेवेंटी फाइव थाउजेंड से टेन थाउजेंड के टाइम पीरियड में। अब हम अलग अलग कॉन्टिनेंट पे चले गए, अलग अलग जगह पे चले गए, तो अलग अलग रेसेस बन गई हमारी, राइट। और हमने क्या करा भैया, हमने तो कार्विंग्स भी करी भीमबेटका, है ना, हमने तो बहुत सारी क्या की, कार्विंग्स भी करी। यस और नो, यस और नो। तो यहां पे अगर तुम आंसर करोगे जब, तो इन सब पॉइंट को याद रखना। तो पहली बात बोला कि मॉडर्न होमोसैपियन आपके आइस एज में आए। आइस एज मैंने अभी अभी आपको बोला, अभी अभी आइस एज आपको बताया। आइस एज का क्या बोला मैंने भैया कि आइस एज आपकी जो थी वो कितने की थी, सेवेंटी फाइव से टेन की थी। तो क्या ये सेवेंटी फाइव और टेन की है? क्या यहाँ पे सेवेंटी फाइव एंड टेन है? तो भाई ये तो नहीं है, ये आपका सेवेंटी फाइव से टेन का होना चाहिए था। तो ये फिफ्टी थाउजेंड नहीं होगा, इतना नहीं होगा, ये तो बहुत दूर चलेगा। इवन एग्रीकल्चर आता है, डोमेस्टिकेशन एनिमल्स की होती है, वो भी बहुत इतना ही है, अठारह दस हजार है। रामापिथेकस मोर मैन लाइक, ये बात ठीक है, बट ये तो गलत हो गया। ब्रेन कैपेसिटी इरेक्टस की कितनी थी, बिल्कुल ठीक कहा इसने, सिक्स फिफ्टी से एट हंड्रेड सी सी था। Dryo was more ape like, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी कौन सी हो गई, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी कौन सी हो गई? सॉरी सॉरी इरेक्टस की नाइन हंड्रेड है भाई, सॉरी सॉरी ये ध्यान नहीं दिया मैंने, इरेक्टस की नाइन हंड्रेड है, nine hundred, it's nine hundred, right. Habilis की है सिक्स फिफ्टी से एट हंड्रेड, तो answer is B and D, B and D. देखो अभी पढ़ाया है तुरंत और तुरंत दिमाग से गायब, ये होता है कई बार। अभी पढ़ाया, बिल्कुल अभी पढ़ाया, फिर भी दिमाग से दो मिनट में गायब हो जाता है, कोई बात नहीं। Cocaine is obtained from, cocaine is obtained from Erythroxylum coca, Cannabis sativa, pepper, Papaver somniferum and Atropa belladonna. Yes, चलिए लवलेश चौधरी, यस बताओ बताओ शाबाश से। अब देखो यहाँ पे क्या है ना, मैंने आपको एक दिन पहले समझाया था हमको कैसे याद रखना है, जब हमने वहां पे सवाल पूछा था हीरोइन को लेके कि हीरोइन कहाँ से ऑब्टेन होती है, राइट right? हमारे पास इरिथ्रोजाइलम कोका, जिससे हम निकालते हैं कोकेन, कोकेन यानी coca alkaloid, right. Cannabis sativa cannabinoid, hashish, charas, गांजा, मैरिजुआना, है ना, Papaver somniferum, heroin, acetyl morphine, right, Atropa belladonna, hallucination, याद आया बेटा? भारद्वाज बताएंगे आपको, थोड़ा पेशेंस रखिए। तो आंसर is Erythroxylum Coca, ठीक है। आगे देखो, you are having two list बेटा, एक लिस्ट यहां एक लिस्ट यहां, ऐसी लिस्ट बड़ी आती है। जेनेटिक के अंदर जितने भी साइंटिस्ट आते हैं, do remember genetic unit के अंदर जितने भी साइंटिस्ट का नाम आता है वेरी इंपॉर्टेंट, एक मैच the following मिलता है, साइंटिस्ट का नाम, then उनका सामने वर्क, ऐसा ही कुछ यहाँ गिवन है। अब आपको बताना है कौन सा किससे संबंधित है। यस, फटाफट से फटाफट से देखें और आंसर करें। यस, गंजा नहीं है, गांजा, हाँ बिल्कुल गांजा। यस, बताओ बताओ, बहुत बढ़िया, जल्दी से देखो। हमारा जो ट्रिपल नेचर है जेनेटिक कोड का, ये किसने दिया था? किसने दिया था? सी, ट्रिपल नेचर ये आपका किसने दिया था? जॉर्ज गैमो, इन्होंने ही दिया था भैया। वन का वन है। ट्रिपल नेचर किसने दिया था? यही थे देने वाले। बहुत सारे बच्चे हरगोविंद खुराना के साथ भी जाते हैं, हरगोविंद खुराना आता तो भी ट्रिपल में ही जाता, बट इनका भी नाम यही आता है। टेक्निक डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की किसने की? एलेक्स जेफरी ने। Do remember Alex Jeffrey आते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये हमारे एलेक्स जेफरी से आ गए। लैक ओपेरॉन देने वाले जैकब एंड मोनाद हो गए। सेंट्रल डोगमा, अगर आपको ध्यान है, डीएनए का double stranded helical model as well as central dogma, ये दोनों ही चीजें आपकी दी गई थी फ्रांसिस क्रिक से। किसने दी थी? फ्रांसिस क्रिक ने। तो answer is C, answer is बेटा C. Is it that difficult? No. Is it that that difficult? No, है ना। चलिए, when a snapdragon plant homozygous for red flower is crossed with another plant bearing white flower, ये इसको हम, ये टी टी गलत लिखा है, ये आर आर आएगा। What color will be observed in F one generation? बहुत सिंपल सी बात बोली। ट्यूशन मैडम मुझे आर्मपिट सूखेगा रहे अपने ब्लाउज। हाँ, मतलब मेरी टीचिंग की क्लासेस, टीचिंग वाली क्लासेस चल रही हैं क्या? कैसे कैसे गंदे गंदे लोग आते हो भाई तुम लोग, हैं?
इससे सिंपल बोला, आपके पास एक रेड फ्लावर है, एक व्हाइट फ्लावर है, तो सीधी सी बात है इन दोनों से आपका पिंक फ्लावर आता है। और ये हमको पता है R R R R R R अगर होगा तो यहाँ पे ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस आती है। ये क्या आती है? इनकम्प्लीट डोमिनेंस आती है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस जो कि ये कहती है कि भैया अगर आपको रिसेसिव होना है, अगर आपको डोमिनेंट होना है तो आपको होमोजाइगस स्टेट में ही रहना पड़ेगा। हेटेरोजाइगस स्टेट में there will be a connective link जो आपका फॉर्म होगा, जो कि ना तो डोमिनेंट होगा ना रिसेसिव होगा। ठीक है। हेलो आयुष, नीतीश नागपाल, भाई स्टिचिंग की क्लास नहीं दिख रही। ठीक है, स्टिचिंग की क्लास नहीं चल रही है, या आपको ब्लाउज उतरवाना है कि ब्लाउज देखना है कि सिलवाना है, आप अपनी मम्मी से कंसल्ट कर लें, क्योंकि ब्लाउज तो उनके पास भी होगा, है ना। तमीज में रहा करो। आगे चलो। The genetically identical plant grown by the process micropropagation are called meristem, somaclones, explant, somatic hybrid. Bhardwaj please have some patience बेटा, ये एट the end बताऊंगी मैं, अभी बीच में मेरा फ्लो मत उड़वाओ क्योंकि कुछ क्वेश्चन है, twenty five question we have to do at least, right. चलिए, तो आंसर क्या होगा? मेरिस्टेम किनको बोलते हैं? जो कि डिवाइडेबल पार्ट होता है, जो कि टोटीपोटेंट होते हैं, totipotent ability to divide, right. Meristematic होता है, है ना। तो मेरिस्टेम तो आपका नहीं आएगा। सोमोक्लोन, सोमोक्लोन यानी कि सेम क्लोन, सेम क्लोन मतलब जिसका डी एन ए सेम हो। एक स्टेम लिया, एक स्टेम से बहुत सारे प्लांट बनाए, सबका डी एन ए सेम होता है, असेक्सुअली मेथड होता है। यहाँ पे हमारा आंसर आएगा somaclone. Explant any part, कोई भी प्लांट हो गया, leaf वीफ root woot, any part of plant is called explant. Somatic hybrid like tomato, आपने सोमैटिक सेल लिए किसी का, किसी का एक लीफ का सेल टोमेटो को ले लिया, एक लीफ आपका पोटैटो का ले लिया, आपस में फ्यूज किया, सोमैटिक हाइब्रिड, है ना। अगर गैमेट का फ्यूजन होता तो सोमैटिक नहीं होता, पॉलन ग्रेन एंड एग का होता तो सोमैटिक नहीं होता, but other than pollen grain and egg था तो हमने उसको सोमैटिक बोल दिया। क्लियर है? आगे देखो, आइडेंटिफाई the incorrect statement. अच्छा अट्ठानवे में भी आ गया क्या? नहीं नहीं, दूसरा सवाल है, दूसरा सवाल है। Identify the incorrect statement. Do remember incorrect statement हमको निकालनी है from the following statements. Phenylketonuria is a autosomal dominant trait. Hemophilia is a sex linked recessive disease. Thalassemia is a autosomal linked recessive blood disease. Color blindness is a autosomal linked recessive disorder. अब देखो ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको समझा रखी है पहले भी, आपको मैंने बताया था हमारे पूरे सिलेबस में जब हम एक एक्सप्लेन एक्सप्लेन्ड फॉर्म में पढ़ते हैं वहां पे कोई भी ऐसा डिजीज नहीं है जो कि डोमिनेंट हो। हमारी पूरी एनसीईआरटी में माइटोनिक डायस्ट्रोफिया जो है एक वही डोमिनेंट का पेडिग्री चार्ट गिवन है, इसके अलावा किसी भी डोमिनेंट के बारे में वहां पे बात नहीं की गई है। अदर देन that आपके पास विटिलिगो आता है, आपके पास सोरोसिस आता है जो कि ऑटोसोमल एंड डोमिनेंट है, है ना। इसके अलावा डोमिनेंट की कोई बात नहीं की गई है। तो अगर यहाँ पे देखो तो पहला स्टेटमेंट ठीक है, फिनाइल कीटोनुरिया ऑटोसोमल नहीं नहीं डोमिनेंट नहीं है, रिसेसिव है भैया, रिसेसिव है, कोई भी डोमिनेंट है ही नहीं। हीमोफीलिया है, सेक्स लिंक्ड है, रिसेसिव है, that's true. Thalassemia autosomal है, रिसेसिव है, ये भी ठीक है। कलर ब्लाइंडनेस ऑटोसोमल है, रिसेसिव है, ये भी बिल्कुल ठीक है। सो बी सी एंड डी। अच्छा मैं कुछ गड़बड़ कर गई क्या, कुछ गड़बड़ कर गई क्या? सही, oh sorry, colour blindness is not autosomal, it is sex related disease, I am so sorry. तो आंसर क्या हो गया, बी एंड सी। आपका इनकरेक्ट बताना था तो बी और सी ठीक हो गया, तो ए और डी क्या हो गया आंसर, ए और डी। ए और डी आपके इनकरेक्ट है, ए और डी आपके क्या है, इनकरेक्ट है। क्लियर है? आगे देखो, in humans female oogenesis is initiated during embryonic development, puberty, after birth, after eighteen और नाइनटीन इयर्स। बताइए, बहुत इजी है, very easy, easy peasy. Yes, hypertrichosis, yes we all know. अगर तुम मेल की बात करोगे तो प्यूबर्टी के टाइम पे गोनाडोट्रोपिन आएगा बहुत सारा, तब जाके चीजें होंगी। But female is quite different, we have to start our oogenesis process from the very first phase, that is embryonic development. Incorrect बताना था आयुष, इनकरेक्ट बताना था, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना था, करेक्ट आंसर बताना था। इन इनमें से कौन से इनकरेक्ट है वो करेक्ट वाले बताने थे, थोड़ा समझा करो चीजों को। आगे देखो, again list one and list two. शाबाशे, F S H, relaxin, H C G, H P L and progesterone, here are the sources. जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, फटाफट से। We don't have that much time बेटा, ये हमारी चीजें पहले भी हो रखी हैं, ये वाली चीजें हमें ऐसी करनी है, ऐसी। It will take time, right? Will practice more and more and more and more, but after a time हम ऐसे कर लेंगे इनको, ऐसे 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 फटाक से, है ना। तो उसके लिए हमको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तो आपको रोज आना पड़ेगा, ट्यूसडे में, थर्सडे में, सैटरडे में, है ना। तो एफ एस एच कौन छोड़ता है? F S H, F S H कहाँ से आएगा, कहाँ से आएगा? पिट्यूटरी ग्लैंड से। पिट्यूटरी ग्लैंड छोड़ती है एल एच को और एफ एस एच को, गोनाडोट्रोपिन हार्मोन इसको कहते हैं। रिलैक्सिन कहाँ से आता है, कहाँ से कहाँ से आता है रिलैक्सिन? हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? रिलैक्सिन ओवरी से आता है। H C G and H P L कौन छोड़ता है? Placenta, progesterone, corpus luteum. Clear है? तो answer is D, answer is D. A का फोर्थ आएगा बेटा, पिट्यूटरी छोड़ती है ना एफ एस एच को, इसके अलावा कोई है ही नहीं दूसरा।
इसके अलावा कोई है ही नहीं दूसरा, तो answer is D. Why third? बेटा एफ एस एच ओवरी कब से छोड़ने लग गई? आपको मैंने पूरा सीक्वेंस समझा रखा है कि हमारे पास सबसे हाइपोथैलेमस आएगा, हाइपोथैलेमस गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन जाएगा, जो कि किसके ऊपर काम करेगा? पिट्यूटरी पे। पिट्यूटरी एल एच छोड़ेगी, एफ एस एच छोड़ेगी, एफ एस एच काम करेगा आपके फॉलिकल के ऊपर, राइट, ग्राफियन फॉलिकल के ऊपर, और एल एच बी सी के ऊपर काम करेगा, ओव्यूलेशन हो जाएगा, राइट। आपका जब फॉलिकल था तो एस्ट्रोजन, कॉर्पस ल्यूटम बना तो आपका progesterone, isn't it, isn't it, right? तो answer is D, answer is D. And कौन सी वाली ग्लैंड आती है पिट्यूटरी में? एंटीरियर के पोस्टीरियर, एंटीरियर। आपका पोस्टीरियर भी आता है, ऑक्सीटोसिन पोस्टीरियर बनाता है, पता है ना सबको, जो हमारा हाइपोथैलेमिक होता है वहां से एक हमारा न्यूरॉन आता है जो डायरेक्ट पिट्यूटरी में जाता है, डायरेक्ट बनाता है, बनता तो वो हाइपोथैलेमस में ही है, बस निकलता आपका पोस्टीरियर से, तो हम पोस्टीरियर का नाम दे देते हैं। वैसोप्रेसिन एंड ऑक्सीटोसिन सिर्फ दो हार्मोन है जो पिट्यूटरी बनाती है, बाकी सारे एंटीरियर पिट्यूटरी बनाती है हार्मोन। क्लियर है? तो oxytocin posterior and L H F S H are anterior, याद रखना ये भी, ठीक है। Stages of primary ecological succession in water are given below. Arrange the stages in correct sequence. Reed swamp stage, forest, marsh meadow stage, submerged plant stage, scrub stage. Yes, बताओ जल्दी से, बताओ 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 बताओ। हाँ जी बिल्कुल स्टोर करता है, बनता हाइपोथैलेमस में है, एग्जैक्टली। अब देखो यहां से हमारे पास सबसे पहले कौन सी स्टेज आती है बेटा? फाइटोप्लैंक्टन वाली। जब आप प्लानी के बारे में बात करते हैं सबसे पहले फाइटोप्लैंक्टन स्टेज बनती है, फाइटोप्लैंक्टन के बाद सबमर्ज्ड वाली स्टेज बनती है। कौन सी वाली? सबमर्ज्ड वाली। सबमर्ज्ड के बाद कौन सी बनती है? Reed swamp stage. उसके बाद कौन सी बनती है? रीड स्वैम्प बनती है। रीड स्वैम्प के बाद हमारी कौन सी आती है? उसके बाद हमारी मार्श मिडो आती है। उसके बाद हमारी मार्श मिडो, मार्श मिडो आती है। एंड then हमारी स्क्रब आती है, एंड स्क्रब के बाद आपका फाइनली फॉरेस्ट आता है। So answer will be, answer will be D. अगर यहाँ पे ये एक स्टेज और दे देते फाइटोप्लैंक्टन तो आपका बीच में आ जाता है ना। इकोलॉजिकल सक्सेशन कि पहले कोई भी चीज नहीं थी, लाइफ नहीं थी, धीरे धीरे टाइम के साथ लाइफ आती है वहां पे, है ना। और आखिरी में जो स्पीशीज रहती है क्लाइमेक्स कम्युनिटी, जो शुरुआत में होती है पाइनियर कम्युनिटी, ये हमने सबसे लास्ट में करा था, ठीक है। तो आंसर is D.
Select the wrong statement, गलत स्टेटमेंट चुननी है, ध्यान से, गलत वाली जो स्टेटमेंट है वो आपको बतानी है। As related to H I V, H I V से रिलेटेड है। It belongs to retrovirus group. H I V infection can occur by transfusion of contaminated blood and blood product. Macrophage viral D N A is produced by reverse transcription. H I V enter into B lymphocyte, replicate and produce progeny. Yes, बताओ, बहुत easy है, very easy, very easy. ये पूरा साइकिल I think मैं आपको समझा भी चुकी हूँ, जहां तक मुझे ध्यान है मैं आपका ये पूरा साइकिल समझा चुकी हूँ आप लोगों को, एंड ये आपको फटाक से करना है। सबसे लास्ट क्लास हुई थी हमारी, सबसे लास्ट क्लास जब हमने करी थी ना मंजिल सीरीज की, तो वहां पे हमने एच I we बहुत अच्छे से पढ़ा था, मुझे ध्यान है। एच I we retro से बिलोंग करता है, ये बात ठीक है। इन्फेक्टेड ब्लड आ जाए या ब्लड प्रोडक्ट आ जाए, एच I we तब होता है चाहे वो नीडल की शेयरिंग हो, चाहे ब्लड ट्रांसफ्यूजन कैसा ही हो, ये भी ठीक है। मैक्रोफेज के अंदर क्या होता है? मैक्रोफेज को हम कहते हैं एच I we की फैक्ट्री, क्योंकि वहां पे एच I V R N A वाला मॉलिक्यूल है, वायरस है, आर एन ए से डी एन ए में, वायरस का आर एन ए वायरस के डी एन ए में कन्वर्ट होता है मैक्रोफेज में, ये बात भी ठीक है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम वायरस का खुद का होता है। H I V B lymphocyte में कभी नहीं जाता, टी में जाता है बेटा, बी में कभी नहीं जाता, टी में जाता है। So answer is C only, D only. आप सी क्यों बोल रहे हो? बी तो बिल्कुल ठीक है, किसने कहा हम कंटामिनेटेड ब्लड से या उससे नहीं डाल सकते? अगर किसी पर्सन को एच I we है, आपने उससे ब्लड लेके किसी नॉर्मल पर्सन के अंदर ब्लड डाल दिया तो उसको भी हो जाएगा बेटा। मेस्ट सेल का कोई रिलेशन नहीं है यहाँ पे वॉकी टॉकी, ठीक है। आंसर is C बेटा, ओनली डी गलत है, बाकी सारे ठीक है। Which of the following is not a basic step in genetic modification of an organism? इनमें से कौन सा एक बेसिक स्टेप है जेनेटिक मॉडिफिकेशन में? जल्दी बताओ, एक बेसिक स्टेप कौन सा है जेनेटिक मॉडिफिकेशन में? Not a basic नहीं है। कौन से वाला हम जेनेटिक मॉडिफिकेशन में यूज नहीं करते? फालतू का स्टेप गिवन है। Introduction of identified D N A into host, identification of D N A with maximum number of gene, maintenance of introduced D N A into the host, transfer of introduced D N A into the progeny of host. बताइए कौन से वाला किसी भी मतलब का नहीं है हमारा, कौन से वाला किसी भी मतलब का नहीं है हमको? हाँ बिल्कुल सही, बी बिल्कुल सही, आयुष, आयुष बिल्कुल सही, क्या हो जाएगा? मैक्सिमम नंबर वाला जीन ढूंढ के हमको कोई लेना देना नहीं है। हमारा जो डिजायर्ड डी एन ए है, जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है, वो हमको आइडेंटिफाई करना है। चाहे हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट छोटे वाले छोटा हो चाहे वो बड़ा हो, it doesn't matter. तो बी वाला इररेलेवेंट है। Identify the contraceptive measure which can not which can not be practiced by human female. Human female उसको यूज नहीं कर सकती, ह्यूमन फीमेल का कोई लेना देना नहीं है उससे, है ना, हम चाहे तो भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। ऐसे वाले आपको कॉन्ट्रासेप्टिव बताने हैं, मतलब प्रेगनेंसी को अवॉइड करने वाले तरीके बताने हैं। I U D, tubectomy, vasectomy, diaphragm. Yes exactly Ayush Jaiswal, you are on fire. Fire चल रही है भैया आयुष की तरफ से, सारे आंसर ऐसे कर रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है ये। वेसेक्टोमी, क्योंकि हमारे अंदर वासा डिफरेंशिया होता ही नहीं है। जब फीमेल में वासा डिफरेंशिया होगा नहीं तो फिर करेंगे कैसे? एंड इकलौता, इकलौता नहीं, एक तो कॉन्डोम, सेकंड is vasectomy जो मेल यूज करते हैं, उसके अलावा सभी फीमेल्स वाले हैं mostly, right. Air bubble are passed into bioreactor tank, the role of the bubble is. अच्छा, बायोरिएक्टर्स होते हैं ना, बायोरिएक्टर्स बड़े बड़े बर्तन, सौ से हजार लीटर के बर्तन, जिसके अंदर बहुत सारा हम कोई भी बैक्टीरिया है उसको कल्चर करते हैं अपना प्रोडक्ट निकालने के लिए। दो तरीके का आता है, एक स्टर्ड वाला, स्टर्ड जैसे ग्राइंडर चलता है ना, मिक्सी, उसके अंदर ब्लेड होते हैं ऐसे वाला। दूसरा स्पास्ड वाला, हम एयर छोड़ते हैं उसके अंदर और बबल्स की फॉर्म में मिक्सिंग होती है, है ना, एयर की फॉर्म में मिक्सिंग होती है। हमारा ऑक्सीजन जब जाता है, है ना, हमारा सरफेस एरिया भी ऊपर बढ़ता है, तो वो कौन सा आएगा? हम एयर बबल जो है उसका क्या रोल है? D D increase the area for oxygen transfer. बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ये तो सबने सही किया है, मुझे एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं क्योंकि सबका ठीक ही है ये, है ना। चलो, experimental verification of chromosomal theory was given by Stewart, Thomson Hunt Morgan, Stadler, Charles Darwin. Charles Darwin, बहुत बढ़िया। आकांक्षा, कुमकुम, कांक्षी, ए बाला, निकेत, एनी, यस, बहुत बढ़िया। आयुष जायसवाल, विकिपीडिया खोल के बैठे हो क्या साथ में? हैं? दो बात हो सकती है, एक तो भी तुम इतना पढ़ लिए हो, बहुत अच्छी बात अगर ऐसा है। दूसरा विकिपीडिया खोल के बैठे हैं तो वो भी अच्छी बात है क्योंकि याद तो हो ही रहा है कम से कम, है ना। बाकी I believe पहले वाला हो। Answer is B, Thomson Hunt Morgan. इन्होंने क्या यूज किया था? Drosophila melanogaster. Drosophila melanogaster की हम बात करें तो इसके अंदर चार क्रोमोसोम थे, दस बारह दिन की जिंदगी, high differences between high sexual dimorphism male female, बहुत सारे डिफरेंसेस थे। लैब के अंदर बन पनप सकते थे, one time large amount of progeny, right. नहीं आयुष, मैं तुम पे बिलीव कर रही हूँ, मैंने तो कहा ना कि पहले वाले पे मैं बिलीव कर रही हूँ।
आगे देखो, write the correct sequence of event performed in D N A fingerprinting technology. आपको डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करना है तो बताओ कौन से स्टेप आपके कैसे होंगे। पहले isolation of D N A, separation of D N A fragment by electrophoresis, digestion of D N A using restriction endonuclease, transfer of separated D N A fragment to the synthetic membrane. Yes, thank you so much Bhardwaj बेटा, बट मुझे आपका क्वेश्चन याद है, do not get worried, ठीक है। अभी मुझे पता है आपको मुझे कराना है, ठीक है। छियासी से शुरू किए थे ना हम आज की क्लास, छियासी चौरासी वाला पेंडिंग था तो मैं सत्तासी, ठीक है, नब्बे नब्बे हंड्रेड, ठीक है, पच्चीस क्वेश्चन हो गए हैं ऑलरेडी हमारे, ठीक है। करो करो इसको, पहले तो आइसोलेशन करेंगे नो डाउट, उसके बाद उसको डाइजेस्ट करेंगे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से, टुकड़ों को सेपरेट करेंगे, उसके बाद हम उन सेपरेटेड डीएनए फ्रेगमेंट को सिंथेटिक मीडियम में कर देंगे। तो आंसर is this. बहुत इजी था ये तो। Y Y Y Y Y Y Y Y B बेटा, पहले पहले जो है, पहले हम उसको इलेक्ट्रोफोरेसिस से कैसे अलग करेंगे बिना टुकड़े के। इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या कहता है, बड़ा टुकड़ा पीछे, छोटा टुकड़ा आगे, मोटू वाला पीछे, पतलू वाला आगे। तो टुकड़े तो करने पड़ेंगे ना पहले, पहले टुकड़े करोगे तभी तो इलेक्ट्रोफोरेसिस लगाओगे। तो डाइजेशन करोगे पहले, और उसके बाद इल्यूजन करोगे, इल्यूशन है ना, एगरोस से निकालोगे, उसके बाद उसको सिंथेटिक मीडियम में भेजोगे आगे, सो that तुम क्या कर पाओ, सो that तुम उसको जो भी फिंगर प्रिंटिंग करनी है, पी सी आर करनी है, वो आप करो, अपना डिजायर्ड जो भी आपको प्रोडक्ट चाहिए, राइट। तो आंसर is बेटा ए। आगे, select the correct statement from the option given below. कुछ ऑप्शंस हैं, कोई बात नहीं अनिकेत, it's okay, याद रखना आगे से कि आगे से सेम क्वेश्चन गलत ना हो। करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है आपको, कौन से कौन सी हैं। Parthenium is an endemic species of India, Eichhornia is an invasive alien species in India, Lantana is also known as carrot grass, African catfish is a threat to indigenous catfish. Yes, बताओ बताओ, शाबाश से बताओ बताओ, करेक्ट बतानी है, जो करेक्ट स्टेटमेंट है ना वो आपको बतानी है। बिल्कुल बी एंड डी सही है। देखो भाई, अगर तुम बात करो हमारे पास जो एलियन स्पीशीज हैं इंडिया के अंदर, जो एलियन स्पीशीज हैं वो तीन हैं, नाम याद रखो तीनों का, आती हैं। लेंटाना खूबसूरती के चक्कर में लेके आई पर कोई खाता नहीं है, पार्थेनियम एलर्जी कोज कर देती है, कैरेट ग्रास भी बोलते हैं इसको हम, लेंटाना को कैरेट ग्रास नहीं कहते हैं। इसके अलावा तीसरा वाटर हाइसिंथ, इकॉर्निया भी इसको हम बोलते हैं, ब्यूटी के चक्कर में लेके आए थे, टेरर ऑफ बंगाल इसको हम कहते हैं, ठीक है। तो पार्थेनियम एंडेमिक नहीं है बिल्कुल भी, एक एलियन है, एलियन स्पीशीज है भी, ठीक है। लेंटाना को कैरेट ग्रास नहीं कहते, पार्थेनियम हाइस्ट्रोफा को हम कहते हैं। अफ्रीकन कैटफिश जो है वो इंडिजियस कैटफिशेस को लेके खतरा है। जैसे साउथ अमेरिका की एक लेक थी विक्टोरिया लेक, वहां पे नाइल पर्च फिशेस को डाला तो वहां पे जो चिचलिड फिशेस थी जो कि वहां की एंडेमिक स्पीशीज थी वो गायब हो गई। सेम ऐसे यहाँ पे ग्लेरियस ग्लेरियस करके आपकी कैटफिश आती है, उनके आते ही जो इंडिजीनियस फिशेस थी वो गायब हो गई। इंडिजीनियस या एंडेमिक इसका मतलब है जो वहां की नेटिव है, है ना। जैसे हम इंडियंस हैं, हम एंडेमिक हैं इंडिया के, और कोई बाहर का आ जाए और हमको भगाने लग जाए तो मतलब एंडेमिक को भगा रहा है, है ना। अंग्रेज अंग्रेज एंडेमिक के लिए खतरे थे ऐसे, ठीक है। हाँ बिल्कुल, पार्थेनियम एलर्जी कोज करेगी, ब्रोंकियाइटिस है ना वो भी कोज करेगी, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स कोज करेगी, ठीक है। आगे देखो, two list you are having microbe and product, please. Lactobacillus, Aspergillus niger, Acetobacter aceti, Clostridium butylicum. Yes, Lactobacillus किससे संबंधित है? लैक्टिक एसिड से। एस्परगिलस नाइगर किससे संबंधित है? सिट्रिक एसिड से। एसेक्टोबैक्टर एसेटाई एसिटिक एसिड से। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम ब्यूट्रिक एसिड से। ये सबसे आसान था, ये सबसे आसान था, है ना, ये सबसे आसान था, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था जो हमको नहीं आता हो, सबसे इजी। और ये सबसे हर बार आते हैं सवाल, ऐसे वाले सवाल इस चैप्टर से, माइक्रोब वाले से लिस्ट में सवाल आता है हर साल, तुम्हारे हर किसी के पेपर में मिलेगा ही। या तो कोई बायोएक्टिव मॉलिक्यूल दे देगा, कोई एंजाइम दे देगा, या फिर कोई आपको केमिकल दे देगा। ऐसा सवाल हर बार आपका एक पेपर में आएगा, ठीक है। आगे देखो भाई, if last year there were eighty lotus plant, पिछले साल अस्सी लोटस प्लांट थे और सोलह नए प्लांट जो हैं वो रिप्रोडक्शन से आ गए फिलहाल के टाइम पे, बट करंट पॉपुलेशन आपकी अभी भी कितनी है? छियानवे है। अभी कितनी हो गई? छियानवे। ऑब्वियसली अस्सी प्लस सोलह इज छियानवे। तो हमें बताओ कि बर्थ रेट क्या है, बर्थ रेट क्या है। Thank you so much Bhardwaj, but बेटा आप आंसर भी कर रहे हैं, आप सिर्फ मेरी तारीफ कर रहे हैं, आंसर नहीं कर रहे हैं। I am expecting more of answers instead of तारीफ, है ना।
बताओ जल्दी से। अब हमको पता है ना यहाँ पे क्या करना होता है, मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देती हूँ, किसी को ना पता हो। न्यू पॉपुलेशन जो भी नए आए हैं प्लस हमारी जो पहले पॉपुलेशन थी, जो हमारी इनिशियली पॉपुलेशन थी, इनिशियल पॉपुलेशन, इनिशियल पॉपुलेशन कितनी थी अस्सी, आए कितने सोलह। अब देखो मेरा भाई इतनी पहाड़ा मेरे को आती नहीं है, है ना, मेरे को इतनी बड़ी बड़ी सीधी कटिंग नहीं कर सकती मैं। अगर कोई है ऐसा महान अनुभव तो अच्छी बात है, बाकी अपने बस की नहीं है। तो चार से काट दे, चौक चौक सोलह, है ना, बीस, दो दस, एक पाँच, यानी कि एक पाँच का मतलब क्या है, एक पाँच का मतलब क्या है, zero point two, zero point two, answer is A, है ना, आंसर is a. कोई बात नहीं भाई, मेरा तो मैथ इतना खराब है, कई बार मैं है ना वन पॉइंट फाइव को जीरो पॉइंट फाइव भी कर देती हूँ, it's okay, कोई बात नहीं, ठीक है, मेरा तो खुद का मैथ इतना खराब है। Zero point two offspring per lot lotus per year, इसीलिए मैं दो या तीन से ही कट करती हूँ, मैं ज्यादा बड़े पहाड़े पे जाती नहीं हूँ क्योंकि अपना मैथ थोड़ा खराब है। Oh okay, questions are done and हाँ अभी हुए नहीं है questions, I think there are pending, some questions are pending. आपको मैंने कहा था डेल्टा बैच के बारे में, तो डेल्टा बैच आपका आ चुका, जो प्राइस दिख रहा है ये प्राइस और भी कम हो जाएगा, ये प्राइस चार हजार कुछ हो जाएगा, ये पांच हजार कुछ नहीं है, चार हजार कुछ हो जाएगा। If you you will use code Y six nine seven S, अगर आप Y six nine seven S लगाएंगे, अगर आप Y six nine seven S लगाएंगे तो ये जो डेल्टा बैच है, जो पांच हजार का आपको दिख रहा है, पांच हजार निन्यानवे का, ये चार हजार पे आ जाएगा, ठीक है। तो पहले भी बताया था मैंने, रिपीट कर दिया है। आगे देखो, name of part and characteristics, name of part and characteristic, non albuminous sheaths, albuminous sheaths, perisperm, pericarp, residual endosperm, fruit wall, residual endosperm and residual nucellus. Yes, चलो लगा दिया, क्या लगा दिया, चलो चलो शाबाश से। अब देखो ट्रिपलेट आया इसमें ना, वन वन वन, ऐसे वाले नंबर बड़े अच्छे लगते हैं मुझे, one one one, two two two, three three three, four four four, five five five, ऐसे वाले ट्रिपलेट फॉलेट्स, ऐसे वाले। नॉन एल्ब्यूमिनस कौन सा होता है जिसमें कोई भी किसी भी तरीके का एंडोस्पर्म ना हो, है ना, एब्सेंट हो, है ना, एब्सेंट हो। एल्ब्यूमिनस जिसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट हो, है ना, और पेरिस्पर्म रेजिडुअल न्यूसेलस को बोला जाता है, और पेरिकार्प फ्रूट की वॉल है। So answer is third, answer is third. कई बार पेरिकार्प के लिए पूछ लिया जाता है कि जो पेरिस्पर्म है, पेरिस्पर्म कैसा, ये डिप्लॉइड होता है क्योंकि न्यूसेलस में कोई मियोसिस नहीं होता, माइटोसिस से ही बनता है ये। एग्जाम्पल आपके पास जैसे ब्लैक पेपर, बीट रूट, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं, राइट right? आगे देखो, identify the species which is not invasive. ऐसे वाले बड़े क्वेश्चन आते हैं और बच्चे बहुत गायब होते हैं यहाँ पे। एक इन्वेजिव स्पीशीज नहीं है, ये मैंने इन्वेजिव के एग्जाम्पल तुमको बताए थे दो सेकंड पहले। ब्लैक पेपर शिमला मिर्च को नहीं बोलते कि कैप्सिकम होती है, my favourite है। ब्लैक पेपर काली मिर्च होती है। यस, रूमिनेंट न्यूक्लियस नहीं बेटा, न्यूसेलस, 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 ठीक है। चलिए बताओ जल्दी से। नॉट बिल्कुल सही, वैलिसनेरिया। कई बार ना आपके पास एक शब्द आता है ओस्मियम, ओस्मियम सैंक्टम, ये हम तुलसी को बोलते हैं, ये तुलसी का साइंटिफिक नाम है, ओसिमम, ओसिमम भी होता है, तो इसको प्लीज ध्यान से रखना, ठीक है। इसको थोड़ा प्लीज ध्यान से करना कि ऐसा कभी आए तो वो इन्वेजिव नहीं है, हमारी इंडिया की है। पिज्जा के साथ best combination, not about pizza, मुझे कैप्सिकम रो भी अच्छी लगती है, कैप्सिकम, बैंगन का भरता, कढ़ी चावल, ये बहुत अच्छे लगते हैं मुझे तो। आप भी बता दो तुमको क्या पसंद है, सो that तुम कभी मुझसे मिलने आओ तो तुमको मैं तुम्हारी फेवरेट चीज ही खिलाऊं, आइदर it's चीज वाला चीज और it's anything else चीज। चलो, identify the species which is not in, अरे हो तो गया ये भाई, कितनी बार करूं मैं इसको, ये दो बार क्वेश्चन रिपीट होगा क्या? आ shit आ shit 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 shit, कोई नहीं, will repeat, मैं इसको वन थर्टीन को ठीक करके दे दूंगी। एक क्वेश्चन हम एक्स्ट्रा करेंगे नेक्स्ट क्लास में इसकी जगह पे। You are having two list, list one and list two, you have to match it. Commensalism, mutualism, parasitism, competition. Yes, dal fry, yes, palak paneer, kadhai paneer, paneer paneer is favourite, like dairy product जितने भी होते हैं, all dairy product are my love. Yes, क्योंकि वैसे भी मैं हरियाणा से हूँ और हमारे तो कहते हैं दूध दही का खाना, वो देश हम देश हरियाणा है ना। So dairy products are love. Yes, commensalism, commensalism, commensalism क्या होता है? एक को फायदा एक को कोई फर्क नहीं पड़ता। म्यूचुअलिज्म दोनों को फायदा, पैरासिटिज्म एक को फायदा एक को नुकसान, कंपटीशन दोनों को नुकसान। अब एग्जाम्पल आपके सामने है, किसी को अगर ना समझ में आए तो मैंने आपको उधर लिख भी दिया है। तो कसकटा हेज प्लांट पे, बेटा हेज प्लांट का कोई फायदा नहीं है, उसको तो नुकसान ही हो रहा है, कसकटे का फायदा है, तो भैया ये तो पैरासिटिज्म हो गया।
है ना। म्यूचुअलिज्म, दोनों को फायदा। माइकोराइजा एंड लेग्यूमिनस प्लांट्स, ये दोनों का फायदा। माइकोराइजा में जी फंजाई को भी फायदा है, प्लांट को भी फायदा है, है ना। पैरासिटिज्म में उसके बाद बैलेनस एंड शेल्थमस, ये कंपटीशन के एग्जाम्पल है भाई, कंपटीशन के एग्जाम्पल है ये हमारे कंपटीशन। बैलेनस जो आती है वो शेल्थमस को भगा देती है, है ना। उसके बाद सी एनिमोन मूवमेंट नहीं करता वो, है ना। क्लाउन फिश, क्लाउन फिश को प्रोटेक्शन मिलती है, सी एनिमोन को कोई फायदा नहीं है, that is commensalism ए। तो आंसर क्या हो गया? तीसरा, चौथा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पहला, दूसरा, यानी answer is D, answer is D. Rajma chawal, yes, दाल चावल मुझे लगा ही था। राजमा चावल तो बहुत सारे लोगों का फेवरेट है, but personally I don't like it that much. खा लेती हूँ but not that favourite. Kadhi chawal is love for me. List one and list two, rheumatoid arthritis, AIDS, thymus and B lymphocyte. List two, primary lymphoid organ, antibody mediated immune response, immunodeficiency disease, autoimmune disease. Ma'am आप क्वेश्चन, अरे तुम मौज लो भाई, तुमको ये क्वेश्चन रुकने नहीं वाले हैं। तुमको मैंने एक चीज बोली थी कि सबसे पहले कराऊंगी तुमको तीन सौ क्वेश्चंस, लिखवा लो, मेरे से जल्दी कोई तुमको क्वेश्चन करा देता हो तो। तुम मैक्सिमम एक सेशन में कितने क्वेश्चन करते होगे अदर सब्जेक्ट्स में? दस, पंद्रह, बीस, हम चालीस चालीस भी करते हैं जब मूड में आता है, और हम तीस भी करते हैं जिस दिन बीस भी कर लेते हैं। बीस तो हम किसी दिन भी नहीं करते, मिनिमम पच्चीस होता है हमारा और मैक्सिमम चालीस होता है पर डे का, है ना। उसके बीच में हम लाई करते हैं, it's can be छब्बीस, सताईस, अठाईस, उनतीस, तीस, कुछ भी। बीस पे तो हम कभी छोड़ते ही नहीं है। तुम्हारा नंबर मेंशन कर रखा है मैंने, तुम हंड्रेड क्रॉस कर चुके हो, बाकी सब्जेक्ट्स में तुमने अभी तक हंड्रेड क्रॉस करा नहीं होगा, गिन लेना। बायो है ये। चलो, rheumatoid arthritis, it's a auto immune disease, it's a auto immune disease जहां पे हमारी बॉडी हम पे ही अटैक करती है, राइट। ए is fourth, इधर भी फोर्थ। एड्स जो है, एड्स आपका एक इम्यूनो डेफिशिएंसी डिजीज है, H I V human immunodeficiency disease, right. तो थर्ड, उसके बाद यहां, यहां नहीं आंसर तो आ गया। Thymus, bone marrow and thymus, primary lymphoid organ, जहां पे हमारी आरबीसीज, डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी मेनली जहां पे बनती है। एंड बी लिम्फोसाइट, ये हमारा एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स देती है, क्योंकि बी लिम्फोसाइट एंटीबॉडी बनाती है, टी लिम्फोसाइट हेल्प करती है पर बनाती बी ही है, राइट। तो answer is D, answer is D, right, answer is D, Y A, Y A, D हो जाएगा बेटा।
आगे देखो, again list one and list two, Lamarck, Darwin, Thomas Malthus, Hugo de Vries, इस तरफ आपके गिवन है जो भी ये लिस्ट है। अब क्योंकि एक क्वेश्चन हमारा रिपीट हुआ है, है ना, एक क्वेश्चन हमारा रिपीट हुआ था ना वन थर्टींथ वाला, एक सौ तेरहवां क्वेश्चन रिपीट हुआ, तो उसकी जगह पे ये है, that's our final question. Yes करो इसको आंसर। सत्तावन हो गया है, वैसे तो टाइम ऊपर हो गया एक मिनट, बट हाँ इधर सत्तावन ही है जो हम अभी तक कर रहे हैं। तब लेमार्क क्या कहता है? लेमार्क कहता है कि जैसे सांप थे, सांप के पहले पैर होते थे, तो उसने पैरों को उठाया ऊपर और रिंग रिंग करके चलना लग गया, तो भाई खत्म हो गई वो। जिराफ था, छोटी सी गर्दन थी, ऐसे कर करके खाना खाता था, तो लंबी गर्दन होगी। यूज एंड मिस यूज का थ्योरी आता है यहाँ से, है ना। तो Lamarckism is all Lamarckism is all about use and disuse of organs, right, use and disuse of organ. Then हमारे पास डार्विन आता है। डार्विन नेचुरल सिलेक्शन बोलता है कि नेचुरल सिलेक्शन मांगता है अपने को, बाकी कोई बात नहीं, क्या चाहिए हमको, सिर्फ और सिर्फ नेचुरल सिलेक्शन चाहिए। थॉमस माल्थस जो आते हैं वो आपका किसके बारे में बोलते हैं, वो आपका वर्क ऑन पॉपुलेशन के बारे में बोलते हैं कि पॉपुलेशन कैसे फ्लक्चुएट होती है, कैसे क्या होती है। ह्यूगो डी वैरिस आपका म्यूटेशंस के बारे में बोलते हैं कि जो म्यूटेशंस हैं वो आपकी म्यूटेशंस कैसे होती है, एकदम से सडन होती है, डायरेक्शनलेस होती है, राइट। तो आंसर आपका क्या आ गया भैया, आंसर आपका हो गया ये बी। मैम हिंदी मीडियम के लिए भी रंजू आपकी हो रही है भाई, भाई देखो कुछ टाइम से पता नहीं मैं अपने एंड से तो चीजें कर रही हूँ। हाँ, vital force act on organ develop, बिल्कुल आपकी भी सीरीज चल रही है, फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज चला रखी है उधर भी, do not get worried, उधर भी चल रहा है। सो, आज के जो हमारे क्वेश्चन थे वो क्वेश्चन हमारे हो गए यहीं पे डन डना डन डन। और एक सिक्सटीन्थ वाला भी मैंने क्यों कराया है, क्योंकि एक रिपीट हुआ है क्वेश्चन हमारा। आज हमने कितने करे हैं, आज हम जो शुरू किए थे, शुरू हमने किया था एटी फोर्थ वाला था, यानी हमने एटी सिक्स से रिपीट किया था, मतलब नब्बे तक आए, पाँच दस बीस पच्चीस तीस, हमारे पूरे थर्टी क्वेश्चंस हो गए आज के, ठीक है। अभी हम आगे करेंगे नेक्स्ट क्लास में। और आप सबको पता है यार ये हमेशा ऐसे क्यों होता है मेरे साथ। होमवर्क आपका क्या है, होमवर्क आपको बताना है पॉइंट म्यूटेशन क्या होता है, you have to tell me point mutation and its example. आपको एग्जाम्पल भी बताना है, एग्जाम्पल भी बताना पॉइंट म्यूटेशन क्या होता है, क्या एग्जाम्पल है। एंड आपके पास ईमेल है, देखो भैया यहाँ पे मैंने लिखा था feel free to ask any question. पता नहीं ऐसा क्यों होता है मेरे साथ, जब भी मैं इसको पीपीटी को लेके आती हूँ इस बोर्ड पे अपने लैपटॉप से बना के, तो ये ऐसा हो जाता है। तो आपके पास ईमेल आईडी है सोनिया डॉट चहल, याद रखना बीच में डॉट है, at the rate Adda twenty four seven dot com. You can email me for any query, ठीक है। कोई भी आपको क्वेश्चन पूछना है, all free to go. And Delta batch, you all know, you have to use code Y six nine seven S. Any book, any test series, anything you want to buy, here is the code.
And thank you so much, I hope you enjoyed the session. And एक क्वेश्चन भारद्वाज जी का जो हमारा रह गया है कि मैम किस तरीके से हम प्रिपेयर करेंगे। देखो भारद्वाज, एक बात तो मान लो, अगर आपके पास सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं है बायोलॉजी, आपके पास बहुत सारे सब्जेक्ट्स होंगे, फिजिक्स होगा, केमिस्ट्री होगा, इंग्लिश होगा, हिंदी होगा, हर चीज़ आपके पास होगी। तो पॉसिबली आप फिलहाल क्या कर सकते हैं, जितने भी क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट वाले हैं आप वो कर लो। इवन इसी चैनल पे मैंने आपको जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हर साल रिपीट होते हैं और जिस जिनके चांसेस है उन्हीं में से आता है, वो मैंने करा रखे हैं। आप सिर्फ उन टॉपिक को भी अगर कर लोगे ना, वीडियोस वाले सेक्शन में जाना, चैनल के वीडियोस वाले सेक्शन में जाना, नीचे स्क्रॉल करते जाना, you will get to know important topic for class twelfth board में, तो वो कर लेना, बस वही कर लेना। तुम्हारा वहां पे सेवेंटी मार्क्स का बोर्ड आता है, सेवेंटी में से ट्रस्ट मी फिफ्टी प्लस तो तुम इजीली स्कोर कर पाओगे सिर्फ उन टॉपिक्स को पढ़ के, क्योंकि वो बहुत अच्छे टॉपिक्स और बहुत ऐसे टॉपिक है जो हर साल रिपीट होते हैं, बार बार आते ही आते हैं। आयुष, आपको अभी नहीं होमवर्क बताना है, I don't want here, I am not saying, मेरी आंखें बंद है, मैं नहीं देख रही हूँ, मैं नहीं देख रही हूँ कमेंट्स तुम्हारे। मेरे को ये कमेंट बॉक्स में जब मैं वीडियो में टाटा बाय करके चली जाऊँ उसके बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ये चाहिए, ठीक है। So Anuj Kumar, I also love you and for my love I will give you this. And जूता निकाल के वो भी तेरी चांटे फेंक के मारूंगी, ऑनलाइन पिटाई कर दूंगी तेरी, और आगे से तो मेरी क्लास में भी नहीं आएगा। कांक्षी साहू, हाँ प्यार तो तुझे करना भी चाहिए, बहनों से ही प्यार किया जाता है और किससे प्यार करेगा। तो कांक्षी, तुमको एक भैया मिल गए हैं तुम्हारे, जिसका नाम है अनुज कुमार। अपने भैया से अपने प्रेम को, उसके प्रेम को लीजिए, राखी पे मिलना इससे, ठीक है अनुज, गिफ्ट के साथ, अच्छे से गिफ्ट के साथ, ठीक है। नॉट बेटा, आपकी क्लास पांच बजे होती है, आपको जरूरत है नोटिफिकेशन की? नहीं, जरूरत ही नहीं है नोटिफिकेशन की, पता है पांच बजे मैडम आएगी, एक दो मिनट ऊपर नीचे हो जाएगा, जब खाना खाते हुए कैंटीन से आएगी टाइम लग जाता आने में ना, तो होगी पांच बजे क्लास, चुपचाप आ जाया करो, नोटिफिकेशन की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। सो, सभी के सभी के भाई अनुज कुमार को हम टाटा बाय बाय कर रहे हैं, एंड बाकी सभी ओके गुड बाय एवरीवन। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, एंड क्लास हमारी ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे में ही होती है, टी टी एस में क्लास होती है पांच बजे ऑल्टरनेट डेज में, ठीक है। सो अभी के लिए गुड बाय। भारद्वाज बता दिया बेटा मैंने, आपने सुने नहीं।